Hello Guys and Welcome back to the Part 2 of Option Trading Basics to Advanced Masterclass अब हम लोग देखने वाले हैं Part 2 ठीक है इस पार्ट में हम लोग देखेंगे Option Greeks आपको कोंसे स्ट्राइक लेनी है क्यों लेनी है ओटिम क्यों नहीं लेना है अड्दमनी कब लेना है डेल्टा गामा वेगा थेटा क्या होता है इंड्रिंसिक वैल्यू क्या होती है important facts क्या होते है सारी चीज़े हम लोग देखेंगे पार्ट में हमने बेसिक्स देख लिया था जिसको कुछ भी नहीं आता उनके साथ यह दो पार्ट जरूर शेयर करते हैं जो लोग टिप्स पे वगेरा रैंडमली ट्रेड कर रहे हैं उनको सीपी भी नहीं आता उन लोगों के साथ जरूर यह वीडियो शेयर कर दीना ठीक है अब देखते हैं ग्रीक्स की बात ठीक है अब मुझे बताए यह डेल्टा होता क्या है ठीक है अब डेल्टा जो होता है न डेल्टा यह डेसाइड करता है कि आपने जो भी स्ट्राइक प्राइज ली है जैसे कि अगर मैंने मान लेते हैं 41,200 की स्ट्राइक प्राइज कॉल ले लिया और 41,000 का call option मैंने अगर लिया है मान लेते हैं तो कौन से strike price में मुझे maximum benefit मिलेगा market अगर 100.00 उपर जाएगा तो कौन से strike price का option जादा बड़ेगा वो decide करता है delta ठीक है अब कैसे decide करता है वो हम लोग जान लेते हैं तो last video में हमने देखा था otm होता है right add the money होता है और in the money होता है तो यह जो तीन चीज़े होती है इसमें delta की value होती है अलग-अलग ठीक है अब हम लोग देखेंगे overview देखेंगे कि otm में generally क्या value होती है तो otm में होती है 0.2 0.2 0.3 ऐसे इसके value होती है add the money पे हम लोग count कर लेंगे 0.5 और in the money में हम लोग one calculate करेंगे यह मैं आपको overview दे रहा हूं इस तरह की value यहां पे होती है मतलब maximum होती है in the money में maximum होती है add the money में in the money से कम होती है और add the money में सबसे otm में सबसे कम होती है add the money में जो है in the money से थोड़ी कम होती है और otm में add the money से भी कम होती है तो यहां पे आपको दिख रहोगा 0.2 इसके value है otm की add the money की 0.5 और in the money की है one यानि कि सबसे maximum अब calculate कैसे करना है कि मान लेते है market यानि कि जो अपना bank nifty है बैंक निफ्टी अगर कितना उपर जाएगा तो अपनी strike price कितना उपर जाएगी ठीक है यह बैंक निफ्टी का चार्ट फॉर एक्जमपल यहां से market जाता है 100.00 उपर बैंक निफ्टी spot chart ठीक है यह जो आपको दिख रहा है यह फिर इन दमनी वाली अटमनी वाली किसमें कितना ग्रो होगा प्रीमियम का ठीक है अब प्रीमियम क्या होता है जो हमने यहां पे देखा था प्रीमियम क्या है यह एक्सेंट करेंगे था हो फॉर एक्जमपल फॉर्टी वन थाउजन तूहंड़ेड का सीह हमने लिए तो इसकी वैल्यो चल रहे है तो हमने कौन सिस्ता इक प्रेज लिए रहे वह इसमें से कितना किसका है वो भी मैं आपको बताऊंगा ठीक है तो 205 यहां पर तो अभी जो हम लोग देख रहे हैं मार्केट अगर 100 रुपई जाता है तो यह 205 से बढ़के कितना हो जाएगा क्या है 250 होगा क्या कि यह 300 चला जाएका तो कितना जाएगा वह कैसे क्वेट करना उसकी मदद से अ मतलब डेल्टा की मदद से हम लोग उसको क्यालकुलेट कर सकते हैं तो अब उसको क्यालकुलेट करें के लिए अपने को simply देखना है किसमें कितनी वाल्यूमा वाल्यु ओ टी यह में 0.2 आमान में है one value मान लेते हैं bank Ein Ч strand गया सो पोइंट उपर सिंसल इडल्टा वैल्यू को सो से multiply कर दो ठीक है यह डलता वैल्यू सो पोइंट मौट क्या एस से Uk Warner कर दो सो पोइंट क्या इसको इससे मल्टिप्ला कर दो इसको इससे मल्टिप्लाइ कर दों मान लेते आपने OTM ले लिए मैंने at the money ले लिए और किसी ने तीसरे ने इन दमानी ले लिए market तो 100.00 उपर गया लेकिन इस वाले को इससे multiply करोगे तो उसका premium कितना बढ़ेगा बढ़ेगा इसको इससे multiply करोगे 0.5 से तो कितना बढ़ेगा पचास बढ़ेगा इसको वन से अगर multiply कर दोगे तो कितना बचेगा 100 बचेगा तो दिखने में अभी technically overall अपने को यह दिख रहा है कि OTM वाली strike price में 20 से बढ़ेगा यानि कि अगर यह जो strike price है OTM होती तो इसमें 200 से यह बस 220 जाता अगर इंदमनी होती तो यह 200 का 300 हो सकता था अगर यह एड़ दमनी होता तो यह 200 से 250 हो सकता था ऐसा अपने को calculations बताते हैं लेकिन इसमें भी कुछ चीज़ी होती है अभी तो हमने सिर्फ डेल्टा देखा है अभी तो थीटा देखना बाकिए वेगा गामा देखना बाकिए राइट तो अभी टेक्निकली अपने को यह पता चलता है कि डेल्टा वैल्यू सबसे जब्धा हाइँ होती है इंदमनी में अगर मार्केट कितना उपर जा रहा है उसके बेसिस पर अगर अपना प्रीमियम क कितनी वैल्यू है वह आपको सौफवेर वगेरा बद मेल जाएंगे लेकिन जनरली वह सब देखने की जरूरत नहीं होती है तो डेल्टा हमने देख लिया क्या काम है उसका अपना प्रीमियम आखिर कितना बढ़ेगा अगर ओटीम हमने लिया तो वह कितना बढ़ेगा यह अपने को पता चलता है लेकिन घेखने लेकिन एंद ममनी को पता है लेकर अगर मेरे करते हैं अब अब बात करते हैं Gama कि Gama आखिर क्या होताई तो Gama Delta की प्राआइस को चेंज कर तो क्यों चेंज करेगा उसका अंसर अगर हम लोग देगें क्योंकि मार्केट एक जगा पे तो होता नहीं अब और एक्जांपल यह है बांक निफ्टी ठीक है अब बैंक निफ्टी जो है अभी फिलाल यहां पर अब मुझे बताओ 15 मिट बार बैंक निफ्टी अगर यहां पर र एल्टा वैल्यू भी तो चेंज करनी पड़ेगी एड अथ दमणी पर कितनी होती है डेल्टा वैल्यू 0.5 में जब भी कोई इन दमणी बंजाती है इन दमणी वाली प्राइज ओटीएँ बन जाती है कुछ भी होता रहता है मार्केट तो उपर नीच चाहता है तो उसकी ड अब बात करते हैं वेगा की वेगा में आपको ज्यादा डीटेल में जाने की जरूरत नहीं क्योंकि इसका मतलब है अब पर नीचे जाता है या फिर कभी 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 चेंज नहीं भी आता है इसको बोलते हैं वेगा तो डेल्टा मोस्ट इंपोर्टन होता है गामा थोड़ा सा important होता है वेगा least important होता है लेकिन जो थीटा होता है option buying के लिए option selling लिए और ये दो चीजे आपको most important होती है ठीक है तो अब बात कर लेते हैं हम लोग थीटा के बारे में ठीक है थीटा क्या होता है थीटा equal to time value अब आपने बहुत बार सुना होगा कि time value होती ह options की options decay हो जाते हैं मैंने भी आपको बोला था कि otm वाले options zero हो जाते हैं expiry वाले दिन तो आखिर expiry वाले दिन ऐसा होता क्या है वो हम लोग देखेंगे otm वाले zero क्यों होते हैं और इंदमनी वाले zero क्यों नहीं होते है ठीक है तो थीटा equal to time value अब time value को हमको कैसे calculate करना है वो अगर हम लोग example देखें तो यहां पर आपको दिख रहा है ना 226, 283, 207 यह जो strike prices हमने लिए है एक PBA, CEBA हर एक option में चाहें इन दमनी हो चाहें out of the money हो उसमें जो strike price होती है या फिर जो उसमें जो premium होता है उसमें कुछ ना कुछ time value होती है और कुछ ना कुछ उसकी actual value होती ह अब time value जो है उसको expiry वाली दिन 0 हो जाती है जितनी भी time value इसमें बची है अब कितनी calculate करना वो तो मैं आपको बताऊंगा तो time decay जो है वो continue चालू रहता है अब यह काम कैसे करता है मान लेते है ice cream है ice cream वाली वीडियो आपने नहीं देखी तो देख लिए मैं short में explain कर लेता है उसका जो पिगलने का process है वो चालू रहता है ना continue दिरे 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 वो पिगलता रहता है वैसा ही थीटा में जो time value है premium से थोड़ी थोड़ी कम होती रहती है जैसे कि अगर आपको यहां पर दिख रहा होगा क्या दिख रहा है आपको यहां पर 280 है for example इसमें से चालू है चाहे sunday हो चाहे monday हो चाहे चुटी हो चाहे कुछ यह थो थीटा का न IS we 24 seven CH Wr जाता यानि कि टाइम डीके टाइम हो ज़याता है यानिकी value decay हो जाती है value कम हो जाती है वो प्रोसेस इसकी हमेशा चालू रहती है तो जब हमने डेल्टा देखा था तो डेल्टा में हमने क्या देखा था इंदमनी की value होती है one डेल्टा value तो market अगर 100 point उपर जाएगा तो इंदमनी strike price भी तो 100 से बढ़नी चाहिए ऐसा आपने को सिर्फ डेल्टा बताता है लेकिन क्या actual में exact 100 बढ़ती है क्या बिल्कुल भी नहीं बढ़ती है तो exact 100 क्यों नहीं बढ़ती क्योंकि theta minus होता रहता है continue जितनी भी इसकी value है value x की बात अगर हम लोग करेंगे तो theta हमेशा कम होता रहता है तो इसलिए अगर market 100 point जाता है तो आपको option 100 point बढ़ने के बजाए 70 बढ़ता है 80 बढ़ता है पूरा नहीं बढ़ पाता उसका reason है theta क्योंकि theta का का हमेशा चालू रहता है ऩाल अब लोग बात करते इंत्रेंसिक value इंत्रेंसिक वेल्यो से ही अपने को पता चले इंक data value कैसे calculate करते सब्सक्रोल अब इंट्रेंसे वैल्यों कि यॉने की अच्च्छल वैल्यू अँध मैंधे आपको पूला था कि Kraug को इंदमनी लेना I'm लेना यह कि इनदमधे में डेल्ट वैल्यों भी हाय होती है और इंट्रेंशेक वैल्यों आपको मदद करती है इसटमपल यहां यहां पर यह मार्कट चल रहा है यहां पर फॉर्टी वन था हॉजन पर मार्केट चल रहा है अर इसके नीचे के जितने भी C है यानि कि 4900 4800 राइट 4800 4900 तो यह जितने भी सी ओप्शन से कॉल ओप्शन से यह सारे इंदमनी राइट तो मार्केट यहां पर जितना भी उपर जाता है यह जितना भी उपर है यह सारी वैल्यू इसकी एक्ट्वल वैल्यू होती है जैसे की 4900 के कितना उपर मार्केट चल रहा है फॉर एक्जामपल यहां पर यह है 414100 का मार्केट प्रीच चल रहा ohh थिकर एक्ट्वलए की दिन साधे तीन बज़तों आपको एस स्ट्राइक प्रेस की वैल्यू सव मिलेगी अभी तो आपको updating कि quindi कि हर एक premium option में हर एक premium में कुछ ना कुछ value time value भी तो है for example 40 100 का CE हम लोग लेते हैं 41 100 का CE की value क्या चल रही 270 चल रही है market 41 100 के कितना उपर चल रहा है 91 points 90 points तो यह जो 95 points है 94 points यह है इसकी actual value तो क्या करना है हमको 268 में से यह जितना भी market इसके ऊपर चल रहा है 90 points उसको minus कर लो तो बची हुई value is पूरी time value ठीक है तो time value कैसे calculate करेंगे spot price ठीक है आपको यहां पर क्या देखना है ठीक है spot price क्या चल रही है spot price for example चल रही 41,000 ठीक है और हमने जो strike price लिए वह 4900 ठीक है 4900 हमने strike price लिए तो मुझे बताओ इस CE का जो call option है इसकी price for example चल रही है 200-200 रुपे चल रही होगी अब इस price की कितना उपर यह बचा है कितना उपर चल रही है सी का option हमने लिए मार्केट के price चल रही है 41,000 पे हमने strike price लिए 4900 CE यह strike price हमने लिए तो कितना उपर है 100 उपर है तो इसमें से जो 100 है वह actual value बची कितनी 200-100 कर दो 100 बचती है और अगर 210 होता तो 110 जो होती वह होती थीटा के value time value और यह थीटा value एक्सपाइरी पर जीरो हो जाएगी चाहे इंदमनियों चाहे अड़ दमनियों चाहे उटीम हो अब ओटीम में intrinsic value होते ही नहीं है क्योंकि ओटीम जो होता है वह प्राइस के ऊपर होता है और जो इंदमनियों वह हमेशा price के नीचे होता है यानि कि price वहां पे वहां से जा चुकी है for example ठीक है तो यह है इंदमनियों strike price market चल रहा है यहां पर क्या यहां पर market आया है कि अभी तक नहीं आया तो ओटीम में सबसे ज़्यादा कम होती है डेल्टा वैल्यू डेल्टा वैल्यू भी बहुत कम होती है और इसमें intrinsic value actual value होती ही नहीं है तो अब मुझे बताए आपने expiry पे for example लेली कोई OTM strike price 50 रुपए में खरीद लिया और कोई in the money strike price मैंने खरीद ली 200 रुपए में अब market उपर तो जाता है दोनों के इसाब से दोनों के इसाब से थोड़ा बहुत उपर जाता है लेकिन आपके strike price को market cross भी नहीं करता और expiry वाले दिन यहीं पर close हो जाता है और मेरी strike price की market उपर 100 उपर close होता है तो मैंने जो loss किया है 100 रुपए का अगर मैं इसको यह वाली strike price लेता तो जितना भी capital आपने इसमें लगाया हुआ है तो यहां पर आपका जो loss होता वो पूरा premium आपका 0 हो जाता तो जितना भी आपने लगाया वो पूरा पैसा 0 होता लेकिन इंदमनी वाले में कुछ ना कुछ actual value बच थी तो उसका पैसा कभी भी 0 नहीं होता ठीक है यह example से अपने को पता करते हैं अभी यहां पर मार्केट में प्राइस का चल रही है 41-200 तो अब किसी को दोनों का analysis से अपना कि मार्केट ऊपर जाएगा यहां पर किसी ने ले लिए 41-400 का OTM वाला call option और मैंने ले लिए 41-100 का call option इंदमनी वाला ठीक है मैंने लिए मेरे क्या क्या benefits है डिल्टा वैल्यू सबसे हाए यानि कि मार्केट 200 जाएगा तो मेरे हाए डिल्टा वैल्यू से मल्टिप्ला होगा तो 200 पॉइंट मैंसे मुझे कम से कम 150-160 पॉइंट मिलेंगे लेकिन OTM वाले को कितने मिलेंगे पता है अगर मार्केट यहां से 200 जाता भ के बढ़ेगा और फिर ऐसे उसका ब्रीमियम बढ़ेगा लेकिन अगर एक्सपारी वाली दिन मार्केट अगर यहां पे आता है और एक्जांपल मार्केट यह तक आता है उसके strike प्रेस और यहीं पर close हो जाता है तो इस दिना भी प्रीमियम लगा हो पूरा जीरो हो जाएग ठीक है तो इंदमनी हमको क्यों लेना चाहिए अब इसके बाद से अगर कोई आपको बोलता है या पूजता है कि इंदमनी में क्यों काम करना चाहिए तो बेनिफिट क्या-क्या है इंदमनी के डल्टा वैल्यू हाय होती है इससे अपने को ज्यादा पॉइंट्स मिलते हैं देल्टा वैल्यू इस ऑल्सो सपोर्टेंग इंदमनी स्ट्राइक प्राइज तो ऑप्शन बाइंग जब करते हैं तो हमको इंदमनी स्ट्राइक प्राइज लेना इस ऑल्वेज बेटर ठीक है अब ओटीम या फिर एड़ दमनी किसको काम आती है वह काम आती है ज्यादा- प्राइब और ऑप्शन सेलर्स को डिल्टा वैल्यू हाय चाहिए बिल्कुल भी नीचे अगर सो पॉइंट उपर जाएगा तो प्रीमियम उनके अगेंस्ट में जाएगा तो अगेंस्ट में जितना कम जाएगा तो ही उनके लिए बेटर है तो वह लोग क्या करते हैं ऑप् 500 में यह 50 में वह सारा हो जाएगा जीरो तो वह लोग सेल करेंगे 50 में खरीदते हैं वापिस बाइब करते हैं 0.5 में वन में तो यह 40-49 पॉइंट के आसपास का उनका पूरा प्रॉफिट होता है तो ऑप्शन बाइंग में आपका जो ऑप्शन है वह 100 का 500 हो सकता है लेकिन ऑप्शन सेलिंग में 50 से यह जाजा के 0 जाने वाला है तो इसको क्यापिटल जादा लगता है क्योंकि इसमें रिस्क भी जादा है मान लेते हैं 50 में किसी ने सेल किया ठीक है 50 में और वह 0 होने के बजाए वो तो 100 हो गया 200 हो गया 300 हो यह तो unlimited risk है 50 रुपे कमाने के लिए य इसको बलते हैं ऑप्शन ग्रीक्स ठीक है intrinsic value option की value होती है actual value जो option में बचती है उसको बलते है intrinsic value अब मैं आपको basic कुछ questions पूछता हूं मान लेते हैं अगर आपने otm ले लिया गलती से ठीक है किसी ने किसी हुशार आदमी ने इंदमनी ले लिया गलती से ठीक है मतलब सोच स मचके इंदमनी लिया था उसके ओपोज में direction जा रहा है तो पैसा कौन कमाएगा कम ज्यादा वो ठीक है पैसा कौन कमाएगा पैसा कमाएगा otm वाला राइट तो मैं यह नहीं बोल रहा हूं कि otm लेलो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर market में आपका direction सही है तो चाहे आप ल सकता है लेकिन अगर direction गलत है तो चाहे इंदमनी लेलो चाहे option selling कर लो चाहे option buying कर लो चाहे कुछ भी strategy लगा लो चाहे यह सब सीख लो चाहे यह सब calculate कर लो तो भी profit नहीं होगा अगर direction गलत है तो तो जो important fact है market में यह सारी चीज़े जाननी तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक one time knowledge है ठीक है लेकिन यह one time knowledge यह basic है इसके बिना गलत strike पर ले लोगे तो हो सकता है कम profit आप लोग कम हो रहें यह सब चीज़े आपको जानना ज़रूरी है market में काम करना है तो direction पर focus करना है direction जब आपका सही होगा तो चाहे option selling करो option buying करो आप पैसा कमा होगे लेकिन direction गलत ह तो चाहे option buying करो option sharing करो पैसा आप नहीं कमा होगे I hope कि आप लोगों को यह master class थी options की यह आपको पसंद आई है अब यह सारी चीज़े सीखने के लिए किसी को भी आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है यह सारी चीज़े आप लोगों को free में हम लोगों ने सिखा दिये इस चैनल पर ठीक है तो मैं एक playlist बना दूँगा options से related जितने भी चीज़े अपने चैनल पर अविलेबल है strike price selection वगिरा detail में उसकी एक playlist बना दूँगा 4-5-6 जितने भी videos है उसको ले के तो यह master class जो basics है जो beginner से उनके साथ जरूर share कर देना ठीक है thank you so much for watching this video guys बहुत efforts लगते हैं बड़ी video बनाने के लिए तो like कर दोगे तो better रहेगा motivation मिलता रहेगा और worth रहेगा यह time दालना ठीक है thank you